पेननी होगी और टीका भी लगाना होगा ये जो भाशन था नितिश कुमार का इसमें सियासी हलचल तो मचाई ही हिस्ट्री में भी जाएगा ये हमारे साथ इसमें बात करने के लिए खास महमान जुड़ चुके हैं साबिर अली जेडियू के नेता हमारे साथ जुड़े हुए साथी बीजेपी नेता आरती महरा हमारे साथ मौजूद है तीटा बहुगुणा जोशी नेता कॉंग्रिस की लखना उसे हमारे साथ बनी हुई है स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है वरिश पत्रकार अर्विन मोहन और हमारे प्लिजिकल एडिटर मनीश अवस्ती सब कि से पहले साबिर अली सहाव आपके पास 생सा पूल ले lah तसवेर आपने देखी पूल ले लिए गले मिल लै लेकिन टूपी नहीं पहनी और गमशा तक नहीं ऊडाने दिया तो आखिल कि सटोपी की बात कहे रहे तो किस को टोपी कहनाने की पहनाने की बातक्ण और यह तबक जी मुझे लगता है कम से कम 15 साल से मैं देखता हूँ कि जब टोपी पहनाने का आथा है कभी भी उन्होंने जाहे वो अफ्तार की पार्टी दी हो या किसी जलसे में गए हो उन्होंने कभी इंकार नहीं किया यह एरपोर्ट की फोटो दिखाए जाती है हम भी जब कभी भीड म जो जहां दिखा रही हैं उनके अपने वरकर हैं यहीं वरकर के जरीए टोपी मंगा के हर जगा पहनी जाती है उस बहस में नहीं जाने जाते हैं सिच्वेशन और हालात नहीं साबिर अली साब तस्वीरे खूट बोलती है कि बीस साल पहले की बात मत करें हैं हम केवल दो साल जनाग साबिर साब कि बात कर रहे हैं हम यह तस्वीर साफ मोल रही है जब आप सुनिये का नहीं नहीं तो आपके चलिए कि डिफेंड्स विर्ट अनिससे पहले इस रमजान अभी आने वाला एक साल भी नहीं हुआ उस्सान की बात कर रहा हूं उनके आफे आफ्टार की रा कि इश्कुमार ने कभी टोपी पहने सिंग करने किया वहां पे मेरे माइनिटी का अध्यक्ष है वहां पे भीर है जब आदमी सफर चलता है तो सामने हाथ में बहुत से चीज लेता है जब बैठा रहता है मोके रहते हैं स्टेर सजा जाते हैं वहां इनका सिच्वेशन को आप पलट के दिखाएंगे तो सच्चा ही नहीं दिखाएंगे तो यह यह जो यह जो यह जो संयोग है यह बले जो दिखाना है साबिर अलीजा यह संयोग तो नरेंद्र मोधी के साथ भी हुआ होगा जब उन्होंने टोपी पहनने से इंगार किया फिर उसको लेकर इतना वड़ा मुटाखिं बनाए गया और उन्होंने जो बात कहा साफ गोई सिक्या उन्होंने किसी पर टिपनी ने की उन्होंने देश की बात की और मैं समझता हूं कि सच्ची और अच्छी बात की कि इस देश में हर लोग को जब राजमीत करनी है तो सब को साथ ले सिचुएशन भीड़ की रहती है आप देखिए वहां पर मैं देख रहा हूं आपके स्क्रीन पर जो अब्दुस्ट सलाव है हमारे पार्टी के वैसे कम से कम 10 ऑर्गनाइजेशन किये होंगे जहां टोपी नितीश कुमार जिप्यान के बैट नहीं बाट टोपी की हो रही है सा कि सब्राइख करा देने के लिए नहीं कहा उन्हों नों यहां पर पोई किसी को सब्सक्राइब करार करने का नियों कहा है कि वर्णी क्यों है नियों और भी हाप सावी साव आपके पास आएंगे आर्ती मेरा वहां बैठी है और अभी हमारी बात सुनकर बात्ची सुनकर मुस्कुरा रही है आर्ती जी टोपी टोपी में फर्क होता है वक्त और हालात के साथ बदल जाती है शीतर जी हम लोगतांत्रिक विवस्ता में हैं और जब जनता ये लोग जब हमें अपना प्रतिनिदी चुनते हैं सरकारें हमारे हाथ में आती हैं तो हमारा काम होता है पर्फॉर्मेंस करना और ओल एक्रोस हर वर्ग में जाके छोटे बड़े गरीब अमीर हर स्तर के लोग हर जाती हर धरम के लोग उनके बीच में जाके काम करें काम ये नहीं कि हम उनको टोपी बनाएं वो हमें तिलक लगाएं ये अपने अपने परसनल विशे हैं लेकिन आज ज़रूरत है क्या जेडी यू जो हमारा एलाई है जिसका हम बड़ा सम्मान करते हैं जो हमारे साथी हैं हम उनको अपने साथ लेके आगे बढ़के दो हजार चौदा की लड़ाई एक साथ लड़ना चाहते हैं जिनके साथ हमने बड़े लोगों की पूरे विश्वास के साथ दिहार में एक अच्छी सुद्रण सरकार बनाई है जिसमें हम अच्छे काम कर पा रहे हैं तो आज जरूरत है कि हम इन बातों में उल्जे लेकिन लेकिन आर्ती जी लेकिन आर्ती जी